Hello trainers, welcome to brand new video of Pokemon unite. So guys, current time पे जो रैंक मैच का नया सीजन चल रहा है वो शायद से सीजन फोर है एंड ये वाला जो नया सीजन है ये ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जुलाई से स्टार्ट हुआ है। सो रैंक मैच का जो ये वाला सीजन है इसमें रैंकिंग सिस्टम को चेंज किया गया है एंड काफ़ी सारे लोगों को ये वाला नया रैंकिंग सिस्टम समझ में नहीं आया है। मतलब मुझे पिछले दो तीन दिनों से काफ़ी सारे लोगों के कमेंट आ रहे हैं एंड वो लोग बस यही कह रहे हैं कि रैंक मैच न्यू सीजन का रैंकिंग सिस्टम समझा दो। तो इस वीडियो में मैं आप लोग को वही चीज़ एक्सप्लेन करने वाला हूँ। वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं है इसलिए एंड तक ज़रूर देखना। आई होप आप लोग को वीडियो पसंद आएगी। सो, देखो, पहले क्या होता था कि जब भी हम लोग रैंक पुश करते थे तब हम लोग क्लास वन से लेकर क्लास फाइव तक जाते थे। एग्जाम्पल के लिए अगर मैं आप लोग को बताऊं तो मान लो आपके रैंक वेटरन है एंड अगर आप लोग रैंक पुश करोगे तो आप लोग veteran class five, then veteran class two, then veteran class three and ऐसे करके फाइव तक जाओगे। देन फाइव होने के बाद फिर आप लोग अल्ट्रा क्लास वन में जाओगे। सो, पहले रैंक जो है वो ऐसे पुश होती थी, मतलब क्लास वन से लेकर क्लास फाइव तक हम लोग जाते थे। लेकिन ये वाला जो नया रैंकिंग सिस्टम है इसमें ये जो क्लास वाला सिस्टम है ना इसको पलट दिया गया है। मतलब अब हम लोग को अगर रैंक पुश करना है तो अब हम लोग क्लास फाइव से क्लास वन तक जाएंगे, देन उसके बाद नई रैंक आएगी। एग्जाम्पल के लिए अगर मैं बताऊं कि अगर आप लोग वेटरन में हैं एंड वेटरन क्लास फाइव में है तब आप लोग जब रैंक पुश करना स्टार्ट करोगे तब आप लोग क्लास फाइव से क्लास फोर में जाओगे एंड देन क्लास थ्री, फिर टू, फिर वन एंड देन उसके बाद अल्ट्रा क्लास फाइव में जाओगे। सो आई होप आप लोग को ये वाला रैंकिंग सिस्टम समझ में आ गया होगा। जस्ट यहाँ पे पलट दिया गया है और कुछ नहीं किया गया है एंड इतनी सी चीज़ काफ़ी सारे लोगों को समझ में नहीं आ रही थी। सो आई होप आप लोग को अब समझ में आ गई होगी। अगर हाँ तो वीडियो को लाइक कर देना एंड चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करे तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना।